Hello friends, welcome to Shweta's Library Planet. आज हम अपने इस लाइब्रेरी प्लेनेट में ऑनलाइन कुछ educational वेबसाइट्स के बारे में डिस्कशन करेंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि ऑनलाइन educational वेबसाइट सपोर्टिंग, ये कुछ लिंक्स आपको शो हो रहे होंगे। इस लिंक के थ्रू आप अपने educational प्रॉब्लम का सलूशन पा सकते हैं इन वेबसाइट्स पर विजिट करके। और वैसे भी आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं कि कल को कोई क्वेश्चन आपसे पूछता है या आप किसी से पूछ सकते हैं कि educational ऑनलाइन सपोर्टिंग कुछ वेबसाइट्स के बारे में बताइए, तो ये ये वेबसाइट्स आप डाउनलोड करके आप दूसरों को भी नॉलेज दे सकते हैं कि ये educational वेबसाइट्स हैं जो आपकी हेल्प करेंगी। तो आप इनको नोट डाउन ज़रूर कर लीजिएगा, इन फ्यूचर आपकी बहुत सारी हेल्प हो सकेगी। चलिए अब हम बढ़ते हैं बुक साइट्स की तरफ, जो है आपके कई, आप जैसा देख पा रहे होंगे पिक में ढेर सारे लिंक्स दिए गए हुए हैं, तो आप इन्हें भी नोट डाउन कर सकते हैं कि ये सारी वेबसाइट्स आपको फ्री में बुक्स अवेलेबल कराती हैं। यानी कि अगर आप बुक बहुत ज़्यादा पढ़ने का शौक़ रखते हैं तो कंप्यूटर से रिलेटेड या फिर नॉवेल्स वगैरह, स्टोरी बुक्स या फिर educational रिलेटेड कुछ बुक्स होती हैं जो आप फ्री में डाउनलोड्स कर सकते हैं या इन वेबसाइट्स पे जाके आप पढ़ भी सकते हैं। तो अगर पढ़ने का आप बहुत ज़्यादा शौक़ रखते हैं या फिर बच्चों की study के लिए आप बुक्स ढूंढ रहे हैं कि कहीं से मुझे मिल जाता प्रॉब्लम का सल्यूशन अगर आपको नहीं मिल पा रहा है, तो फिर आप इन वेबसाइट्स के थ्रू educational नॉलेज ले सकते हैं। तो आप इन्हीं वेबसाइट्स को नोट डाउन कर लीजिए कि इन अ फ्यूचर आप अगर किसी दूसरे से पूछते हैं या कोई और आपसे पूछता है तो बुक साइट्स की मदद से आप इजीली हर प्रॉब्लम का सल्यूशन आप दे सकते हैं। क्योंकि लाइब्रेरी की हमारा एक ही मकसद है कि आपकी हर प्रॉब्लम का सल्यूशन देना। तो बुक साइट्स हम आपके लिए लेकर आए हैं। इन बुक साइट्स की हेल्प से आपको कहीं ना कहीं राहत ज़रूर मिलेगी और हेल्प भी आपकी होगी अगर आप पढ़ा पढ़ने में और पढ़ाने में शौकीन हैं तो। चलिए बढ़ते हैं हम अपने दूसरे साइट्स की तरफ, जो है आंसर टू क्वेश्चंस। ये जो वेबसाइट्स आपको शो हो रही हैं, इन वेबसाइट्स के थ्रू आप अपने क्वेश्चन आंसर्स यानी कि gk क्वेश्चंस या फिर कोर्स से रिलेटेड क्वेश्चंस आंसर की वेबसाइट्स हैं, जहां आप अपनी प्रॉब्लम का सलूशन ले सकते हैं। अगर आप कोई study सब्जेक्ट से रिलेटेड कर रहे हैं तो उससे बहुत सारे तरीके के अलग अलग क्वेश्चंस आपकी प्रॉब्लम का सलूशन दे सकते हैं और साथ में ही आपको gk नॉलेज भी मिल जाएगा। तो ये क्वेश्चन आंसर्स की कुछ साइट्स हैं जो आप नोट डाउन कर लीजिए।
या फिर आप दूसरों की हेल्प के लिए भी नोट डाउन कर सकते हैं या फिर अपने gk नॉलेज बढ़ाने के लिए भी। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं हम सर्च साइट्स की ओर। जैसे सर्च साइट्स तो हम जब भी कुछ सर्च करना होता है तो सीधे हम गूगल की ही वेबसाइट पे जाते हैं और वहीं पे सर्च करते हैं। इसके गूगल के अलावा भी बहुत ढेर सारी वेबसाइट्स हैं जो सर्च इंजन में आती हैं। इन वेबसाइट्स के थ्रू भी हम जो चीज़ गूगल पे सर्च करते हैं वो हम इन अदर वेबसाइट्स पे भी सर्च कर सकते हैं और ये अदर वेबसाइट्स भी हमारे लिए हेल्पफुल होती हैं। तो आप जैसा कि देख पा रहे होंगे कई तरीके की यहाँ पे वेबसाइट्स हैं, तो आप इनको भी नोट डाउन कर सकते हैं। और gk के तौर पे अगर देखा जाए तो पूछे जगह जाने वाले क्वेश्चंस की गूगल के अलावा कौन-कौन सी सर्च साइट्स हैं वो आप हमें तीन नाम बताइए। तो हो सकता हो अगर आपको पता हो तो इसे नोट डाउन ज़रूर कर लीजिएगा। गूगल के अलावा भी इतनी तरीके की सर्च साइट्स अवेलेबल हैं जिनके थ्रू आप अपने अलग-अलग जो भी सर्च करते हैं गूगल पे वो इन साइट्स पे भी आप सर्च कर सकते हैं। तो है ना एक अच्छा नॉलेज। चलिए बढ़ते हैं हम अपनी दूसरी साइट्स की ओर, सर्चिंग फॉर पीपल साइट्स, यानी कि आपके सोशल नेटवर्क से रिलेटेड कुछ वेबसाइट्स हैं। यहाँ पे भी आप सर्च करके बहुत ढेर सारा नॉलेज अर्न कर सकते हैं और अलग-अलग दूसरे लोगों से भी आप इसमें मिल सकते हैं। तो ये कुछ सर्चिंग पीपल साइट्स हैं, तो इन्हें भी आप नोट डाउन ज़रूर कर लीजिए। चलिए बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट साइट्स की ओर, यानी searching for the latest news. News से रिलेटेड कुछ अदर वेबसाइट्स भी हैं। वैसे तो आप लोग ऐप डाउनलोड करके न्यूज़ वगैरह सुनते ही होंगे, लेकिन हम आपको कुछ अदर वेबसाइट्स भी बता रहे हैं जो educational रिलेटेड बहुत ही हेल्पफुल होती हैं। तो ये कुछ वेबसाइट्स हैं जिन्हें आप नोट डाउन करके इन पे सर्च कर सकते हैं और लेटेस्ट न्यूज़ प्राप्त कर सकते हैं। तो इन्हें नोट डाउन ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं अब हम अपने नेक्स्ट वेबसाइट्स की ओर, searching for sports headlines and scores, यानी कि कुछ अलग। वैसे तो खेल के शौकीन सब लोग होते हैं, लेकिन उसमें हमें बताने की कोई ज़रूरत नहीं है कि कौन सा आपको वेबसाइट सर्च करना चाहिए, लेकिन फिर भी educational दौर पे हम आपको ये कुछ वेबसाइट्स शो करा रहे हैं कि इनके थ्रू आप हेडलाइंस एंड स्कोर्स को सर्च कर सकते हैं। educational gk से रिलेटेड अगर आपसे कभी पूछा जाए कि हाँ स्पोर्ट्स की कौन-कौन सी वेबसाइट्स हैं तो आप बता सकते हैं, या फिर किसी तरीके के कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में कुछ क्वेश्चन आ जाते हैं कि ये वेबसाइट्स आपकी स्पोर्ट्स से रिलेटेड है या फिर किसी और से, तो भी आप आंसर दे सके।
चलिए बढ़ते हैं अब हम अपने नेक्स्ट ऑनलाइन वेबसाइट्स की ओर, सर्चिंग फॉर मेडिकल इंफॉर्मेशन, यानी कि मेडिकल से रिलेटेड ये कुछ वेबसाइट्स आपको शो हो रही हैं। इनके थ्रू आप मेडिकल से रिलेटेड कई बीमारियों के बारे में जान सकते हैं और बीमारियों के सॉल्यूशन के लिए कौन सी मेडिसिन आपके लिए यूज़फुल होगी उसके बारे में भी जान सकते हैं। यानी कि ये कुछ मेडिकल इंफॉर्मेशन से रिलेटेड साइट्स हैं जो आपके लिए हेल्पफुल हो सकती हैं। वैसे तो जनरली किसी को ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन इसे आप नोट डाउन करके हेल्पफुल अपने लिए बना सकते हैं लेटेस्ट इंफॉर्मेशन अपडेटिंग के लिए। आज हमने आपको इन कुछ वेबसाइट्स लिंक के बारे में बताया है, यानी कि कुछ अगर आपकी प्रॉब्लम रही थी कि हाँ हमें कुछ वेबसाइट्स लिंक्स नहीं मिल पा रहे जिसकी वजह से प्रॉब्लम्स हो रही है, या फिर अगर नहीं भी ऐसा था तो भी हमने आपको कुछ लिंक्स दे दिया कि अगर आपकी कोई प्रॉब्लम है बुक से रिलेटेड या फिर क्वेश्चन आंसर से रिलेटेड या फिर गूगल सर्च से रिलेटेड, तो फिर अदर वेबसाइट्स अगर नहीं भी थी अगर ये कोई प्रॉब्लम, तो आपके gk नॉलेज के लिए हमने ये वेबसाइट्स लिंक कुछ दिए हैं, यानी कि आपको gk में भी कि हाँ इसके अलावा भी कुछ साइट्स हैं जिनके थ्रू आप अपनी अलग-अलग वेबसाइट से अलग-अलग प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। तो देखा gk नॉलेज कितना मस्त है। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो Like और Share करना मत भूलिएगा। Shweta's Library Planet को Subscribe ज़रूर करिएगा। Thank you for watching.